आज हम बनाएंगे fish biryani, यानी कि मछली की बिरयानी। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने rawas मछली का इस्तेमाल किया है। आप इसके जगह पे rohu या फिर surmai ले सकते हैं। इसमें आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच काली मिर्च, आधा चम्मच ज़ीरा, नमक एक छोटा चम्मच ऐड किया था मैंने, और मैंने vinegar लगाया है। आप इसके जगह पे एक नींबू का रस ऐड कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा ड्राई है तो थोड़ा सा पानी का छींटा दे दें और मछली के ऊपर मसाला अच्छे से आपने लगा लेना है। लगाने के बाद इसको कम से कम 10 मिनट के लिए साइड में रख दें ताकि ये मैरिनेट हो जाए। साथ साथ मैंने यहाँ पे खुला पानी उबलने के लिए रख दिया है। जितना खुला बर्तन और खुला पानी आप लेंगे उतना राइस बहुत अच्छा बन के तैयार होगा। दो टेबलस्पून नमक ऐड किया है। vinegar ऐड किया था, आप इसके जगह आधा नींबू का रस निचोड़ लें और ऐड कर लें, और एक टेबलस्पून oil ऐड किया है। कुछ हरी मिर्चें स्लिट करके ऐड कर लें, ये फीकी वाली मिर्चें हैं। एक टीस्पून ज़ीरा ऐड किया है। दो तेज़ पत्ता ऐड कर लेंगे। बहुत ज़्यादा खड़े मसाले का इस्तेमाल नहीं किया था मछली में। और एक बड़ा मैंने दालचीनी का टुकड़ा लिया था। कुछ काली मिर्चें ली हैं दस से बारह। कवर कर लें ताकि तेज़ी से उबाल आ जाए। एक बार ये पानी अच्छे से उबलने लगता है ना, तो इसके अंदर हम ऐड कर देंगे राइस। फ्लेम अभी हाई ही है। आधा किलो बासमती चावल जिसको मैंने आधा घंटा भिगो दिया था, ये मैंने दावत का extra long grain rice इस्तेमाल किया है। अच्छे से मिक्स कर लें इसको। फ्लेम हाई ही रखें। जैसे ही इसमें तेज़ी से उबाला आ जाता है ना, तो इसको मीडियम फ्लेम पे पाँच से छः मिनट आपने कुक करना है, इतना कि चावल नाइन्टी परसेंट कुक हो जाए। अब यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, ये देखिए, अगर आपको थोड़ा सा सॉफ्ट चाहिए तो आप सेवेंटी टू एटी परसेंट कुक कर लें। ये देखिए, मैंने ये नाइन्टी परसेंट कुक किया था। अगर आप ज़्यादा सॉफ्ट नहीं चाहते हैं तो थोड़ा सा आप जल्दी निकाल सकते हैं। उसको मैंने पानी ड्रेन करके साइड में रख दिया है। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। जो मैरिनेट किया था फ़िश दस मिनट से मैरिनेट हो रहा था, उसको हम फ्राई कर लेंगे। हाई फ्लेम पे बस एक से डेढ़ मिनट फ्राई किया है, बहुत लो फ्लेम पे नहीं करना है। टर्न कर लें इसको। बस इस पर हमने कलर ले आना है, बहुत ज़्यादा ओवर कुक बिल्कुल नहीं करना है। लो फ्लेम पे अंदर तक ये बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगा। तो जैसे ही इस पर कलर आ जाता है ना, तो सबसे पहले इसको ड्रेन करके आप निकाल लें। एब्जॉर्बेंट पेपर पे मत निकालिएगा, क्योंकि हमने इसको फिर से ऐड करना है बिरयानी के अंदर, ये सॉगी हो जाएगा। बाकी के बचे हुए पीसेस भी मैंने ऐड कर लिए हैं। मीडियम हाई फ्लेम पे कुक कर लें। और ये जो मसाला अगर नीचे बच जाता है ना, जो फ़िश पे मैरिनेट लगाया था, ये हम ऐड कर देंगे ग्रेवी में। अगर बच गया है तो ऐड कर लें। यहाँ पर मैंने फ़िश जो फ्राई किया था वही oil में ऐड कर रही हूँ नीचे पतीले के अंदर कैसरोल में, और तीन मीडियम साइज़ का प्याज स्लाइस करके ऐड किया है। इसको आपने अच्छे से फ्राई कर लेना है।
जैसे ये गोल्डन ब्राउन हो जाता है, ये देखिए थोड़ा सा आप डार्क भी कर सकते हैं इससे। तो इसमें एक टेबल स्पून अदरक लहसुन, दो हरी मिर्च और थोड़ा सा हरा धनिया पानी ऐड करके मैंने पेस्ट बना लिया था। बहुत ज़्यादा हरा धनिया नहीं ऐड करना है, बस थोड़ा ही ऐड किया था, हल्का सा लाइट ग्रीन कलर आया था उसको। दो पका हुआ टमाटर, अच्छे लाल टमाटर इस्तेमाल करें, उससे टेस्ट भी एनहांस होता है और जल्दी से वो कुक भी हो जाता है। उसको अच्छे से मिक्स कर लें। साथ में थोड़ा सा हम मसाले के हिसाब से नमक ऐड कर लेंगे। आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच कश्मीरी मिर्ची, इससे कलर अच्छा आता है। आधा चम्मच ज़ीरा, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर है ये, एक चम्मच धनिया पाउडर। ये जो मैरिनेट बच गया था फ़िश का, वो ही मैंने यहाँ पर ऐड कर लिया है, उसको फेंके नहीं, और इसको आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्लेम मैंने हाई ही रखा है ताकि अच्छे से उबाल आ जाए इसके अंदर। दही ऐड करने के पहले फ्लेम बिल्कुल लो कर लें और इसमें मैंने ऐड किया है एक छोटी सी प्याली दही 100 ग्राम के आसपास। अगर आप दही ऐड नहीं करना चाहते तो आप दो टमाटर एक्स्ट्रा ऐड कर लें। कोई कोई लोग दही ऐड करना पसंद नहीं करते हैं। बहुत अच्छे से मिक्स कर लें। जब दही पूरा मिक्स हो जाता है ना तो लो फ्लेम पे कवर कर लें पाँच मिनट। अभी आप देख सकते हैं ऑयल ऊपर पूरा सेपरेट आउट हो गया है इसमें। तो अब हम फ्लेम लो कर लेंगे और हम इसमें से तीन चौथाई हिस्सा मसाले का बाहर निकाल लेंगे। थोड़ा सा मसाला नीचे रखा था मैंने। इसमें हम ऐड कर देंगे चावल, एक अच्छा भर के चम्मच मैंने ऐड किया नीचे। फिर फ़िश के छोटे जो पीसेस थे वो नीचे अरेंज कर लिए हैं मैंने। इसके ऊपर खूब सारा कटा हुआ पुदीना, बहुत फ्लेवर एनहांस होता है। फिर थोड़ा सा मैंने राइस ऐड किया है। फिर एक अच्छा सर्विंग स्पून भर के मसाला पूरा राइस पे स्प्रेड कर लेना है आपने। ये देखिए जैसे मैंने किया है। फिर जो बचा हुआ जो फ़िश के थोड़े बड़े पीसेस थे वो यहाँ अरेंज कर लिए। फिर से मैंने पुदीना ऐड किया है और फिर मैंने यहाँ पे राइस ऐड कर लिया है। इसके ऊपर एक सर्विंग स्पून भर के मसाला पूरी तरह से स्प्रेड कर ले और जो बड़े बड़े पीसेस हैं वो मैंने ऊपर की तरफ अरेंज किए थे। इसके ऊपर फिर अपने खूब सारा पुदीना, यहाँ पर मैंने नींबू का रस निचोड़ा है, इससे बहुत टेस्टी लगती है। अगर ये नहीं है तो आप इसके जगह पे इमली का पानी भी ऐड कर सकते हैं, थोड़ा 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 सा पानी का छींटा दे दें ताकि नीचे लगे नहीं बिरयानी बस। ऊपर से फिर राइस ऐड कर लें, लास्ट लेयर लगाई थी, राइस से कवर कर लें, नींबू का रस अच्छे से ऊपर से निचोड़ लें। आप चाहे तो हर लेयर के बीच में नींबू का रस या इमली का खट्टा ऐड कर सकते हैं। ऊपर से थोड़ा सा मैंने पुदीना, देसी घी ऐड कर लिया है और इसको कवर करके बिल्कुल धीमी आंच पे 20 मिनट के लिए मैंने कुक किया था। ये देखिए 20 मिनट के बाद मैंने इसको खोल लिया है। बहुत ज़्यादा देर उसको स्टीम में वैसे ही बंद नहीं रखना है because मछली के पीसेस जो बहुत डेलिकेट होते हैं ये टूट सकते हैं। आपने साइड से इस तरह से उसको धीरे धीरे निकालना है ताकि फ़िश के पीसेस टूटे नहीं। बहुत ध्यान से आपने निकालना है। और अभी मैं इसको सर्व कर रही हूँ। इसको आप पुदीने की चटनी के साथ रिलिश कर सकते हैं, ये बहुत टेस्टी लगता है खाने में। या फिर प्याज टमाटर का जो रायता आता है बिना दही वाला, उसके साथ भी ये अच्छा लगता है।
गरम गरम बिरयानी बहुत ही टेस्टी बन के ये तैयार हुई थी। इसका टेस्ट भी बहुत अमेजिंग था, ज़रूर ट्राई करिएगा। और हमेशा की तरह रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो बस आज के लिए इतना काफ़ी है, फिर मिलूंगी एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much for watching my video. Take good care, bye.